आज से महज दो दिनों के बाद बाबा बागेश्वर धाम वाले पंडित धीरेन्द्र शास्त्री बिहार आ रहे हैं। नौबतपुर में उनके कार्यक्रम की पुरजोर तरीके से तैयारी की जा रही है और इधर Patna में उनके पोस्टर फाड़े जा रहे हैं। आपको बता दें कि बिहार में इन दिनों पंडित धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर सियासत खूब तांडव मचा रही है, जहां बीजेपी लगातार पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के सपोर्ट में और उनका पुरजोर तरीके से स्वागत कर रही है, तो वही महागठबंधन के तमाम नेता पंडित धीरेन्द्र शास्त्री का जमकर विरोध कर रहे हैं। और कल की घटना है जब Patna के डाक बंगला चौराहे सहित तमाम जगहों पर जहां पर पंडित धीरेन्द्र शास्त्री और बाबा बागेश्वर धाम के आगमन को लेकर के उनके स्वागत में पोस्टर लगाए गए थे, तो कई लोगों ने उनके पोस्टर फाड़ दिए हैं। पोस्टर फाड़ने के बाद अब बिहार में खूब बवाल मचा हुआ है। इधर मंत्री तेज प्रताप यादव अपनी पार्टी डीएसएस को ट्रेनिंग भी दे रहे हैं। तो क्या तेरह मई को जब पंडित धीरेन्द्र शास्त्री बिहार के धरती पर Patna में कदम रखेंगे तो क्या कुछ बड़ा बवाल डीएसएस करेगी? क्योंकि जिस तरीके से ट्रेनिंग दी जा रही है, जिस तरीके से लगातार बयानबाजियां आ रही हैं, तो क्या कुछ हो सकता है। लेकिन देखिए किस तरीके से पोस्टर जो है वो फाड़ा गया है। ये Patna के डाक बंगला चौराहा सहित कई जगहों की तस्वीरें सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है, जहां पर पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के पोस्टर को फाड़ा जा रहा है। पोस्टर फाड़ने का वीडियो अब सामने आ गया है, जिसमें एक युवक पोस्टर को फाड़ता दिख रहा है। वो कौन है यह पता नहीं चल पाया है। बीजेपी प्रवक्ताओं ने कहा कि बाबा का जो लोग विरोध कर रहे हैं, पोस्टर फाड़ने में उनका ही हाथ है। सीएम नीतीश को इस मामले में कार्रवाई करनी चाहिए। आपको बता दें कि नौबतपुर के तरेलपाली में तेरह मई से सत्रह मई तक बागेश्वर धाम के बाबा धीरेन्द्र शास्त्री की हनुमान कथा होने वाली है। Patna के हर चौक चौराहे पर हनुमान कथा का पोस्टर लगाया गया था। मंगलवार को डाक बंगला चौराहा, गांधी मैदान, इनकम टैक्स गोलंबर, राजा बाजार सहित कई इलाकों में ये पोस्टर फटा मिला है। आपको बताएं कि बीजेपी प्रवक्ता प्रवक्ताओं ने कहा कि बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, यह आध्यात्मिक पुरुष का पोस्टर फाड़ा जा रहा है। कहीं ना कहीं इसमें किसी राजनीतिक दल का हाथ है। ऐसे लोग जो लगातार धीरेन्द्र शास्त्री के खिलाफ में बोल रहे हैं, उन्हीं के मदद से पोस्टर फाड़े गए हैं। इसकी जांच होनी चाहिए। मुख्यमंत्री को इस मामले पर सुनवाई करनी चाहिए। अब देखिए, धीरेन्द्र शास्त्री बाबा के आगमन पर बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, देश के अन्य हिस्सों में श्रद्धालु जो है वहाँ आने वाले हैं, जिसको लेकर तरेलपाली मठ पर तीन लाख स्क्वायर फीट में भव्य पंडाल बनाया जा रहा है। बाबा बागेश्वर के लिए पाँच हज़ार स्क्वायर फीट स्टेज बनाया गया है। वहीं पार्किंग की व्यवस्था पंद्रह लाख स्क्वायर फीट में की जा रही है। इसके अलावा लोगों के ठहरने के भी इंतजाम किए गए हैं। आयोजकों का कहना है कि यहाँ पर मेडिकल सुविधा से लेकर भंडारे तक की सुविधा है, ताकि श्रद्धालुओं को कोई परेशानी ना हो सके। साथ ही महिलाओं के ठहरने के लिए भी अलग व्यवस्था की गई है। इधर जहां एक तरफ तेज प्रताप यादव लगातार बयानबाजी कर रहे हैं, तो वहीं बाबा बागेश्वर ने बीते दिनों एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि आंधी तूफान कुछ भी आ जाए लेकिन हनुमान कथा होके रहेगी। तो इस प्रकार से बिहार में राजनीति बागेश्वर धाम को लेकर खूब चल रही है। आप भी अपनी राय रखिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।